राम लला की ये प्रतिष्ठा वसुधेव कुटम कम के विचार की भी प्रतिष्ठा है साथियों आज अयुद्ध्या में केवल स्री राम के विग्रा रूप की प्रान प्रतिष्ठा नहीं हुई है ये स्री राम के रूप में साक्षात भारतिय संस्कृति के प्रति अटूट भी स्वास की भी प्रान प्रतिष्ठा है ये साक्षात मानिवे मुल्यों और सर्वोच्च आदर्शों की भी प्रान प्रतिष्ठा है इन बुल्यों की इन आदर्शों की आवशक्ता आज संपूर्ण विश्व को है सर्वे भवन तु सुखे जाए यह संकल्प हम सद्यों से दोहराते आए है अज उसी संकल्प को राम मंदिर के रूप में साक्षात आकार मेरा है यह मंदिर मात्र एक देव मंदिर नहीं है यह भारत की द्रश्टी का भारत के दर्शन का भारत के दिख दर्शन का मंदिर है यह राम के रूप में राष्ट्र चेतना का मंदिर है राम भारत की आस्ता है राम भारत का आधार है राम भारत का विचार है राम भारत का विधान है राम भारत की चेतना है, राम भारत का चिंतन है, राम भारत की प्रतिष्टा है, राम भारत का प्रताब है, राम प्रभाव है, राम नेती भी है, राम नीती भी है, राम नित्यता भी है राम निरंतरता भी है राम विवु है विशद है राम व्यापक है विश्व है विश्वात्मा है और इसलिए जब राम की प्रतिष्ठा होती है तो उसका प्रभाव वर्षों या सताद्यों तक ही नहीं होता उसका प्रभाव हजारों वर्षों के लिए होता है महर्ची वालमिकी ने कहा है राज्यम दस सहस्त्रानी प्रप्य वर्षानी रागवा अर्थात राम दस हजार वर्षों के लिए राज्य पर पतिष्ठित हुए यानि हजारों वर्षों के लिए राम राज्य स्थापित हुआ